Hello Friends, It's a proud moment for Recon Civil Academy to introduce first time in India a exclusive program dedicated to civil engineering students for preparation of means exam वो भी घर बैठे at a nominal price तो दोस्तों आप अपनी dream job से सिरफ दो कदम दूर रह गए हैं आप लोगों ने pre clear कर लिया है और अब means की तयारी कर रहे हैं means का exam pre से कैसे different है, किस तरीके से आपको तयारी करनी चाहिए Recon किस तरह का package provide करा रहा है, क्या initial discount हम offer कर रहे हैं ये सभी चीजे आज हम इस video में discuss करेंगे तो दोस्तों first thing first पहले देखते हैं कि pre और means में basic फरक क्या है और क्यों तयारी different होनी चाहिए pre और means के लिए तो दोस्तों सभी लोग cricket देखते हैं, so we can say कि pre is just like 2020 और one day जबकि आप अगर means को देखे तो it is more like a test match तो आपको बहुत easily समझ में आ जाएगा कि 2020 one day अलग format से खेला जाता है जबकि test match अलग format से खेला जाता है, तो क्या basic difference है यहाँ पे objective questions होते हैं, जबकि यहाँ पे आप subjective questions को handle करते हो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि यहाँ पे या तो आपको zero mark मिलेंगे या full mark मिलेंगे किसी भी एक question में जबकि subjective के अंदर आपको steps के marks होते हैं आपने question सही किया या गलत किया ये अलग चीज है लेकिन अगर आपने steps लिखे हैं, आपनी चीजों को ढंक से solve किया है तो आपको कुछ marks प्रोवाइड किये जाते हैं This is a very basic difference जो एक student को समझना होता है कि subjective और objective में क्या फरक है इसके अलावा जो major difference है दोस्तों objective और subjective में वो है exam का control Exam का control अगर आप देखें दोस्तों तो pre के अंदर totally student के हाथ में होता है यानि कि 2020 या one day में जो batsman होता है वो control करता है match को उसी तरह exam को control करता है student मैं आपको एक example से भी ये बात समझाऊंगा अभी जबकि means के अंदर अगर आप देखें तो exam का जो control है वो examiner के हाथ में होता है किस तरीके से आईए एक example से देखते है एक question आता है दोस्तों simple example से मैं समझा रहा हूँ आपको कि एक simply supported beam है जिस पे central load w लगा है L by 2 L by 2 symmetrical beam हो गई अब आप से अगर examiner pre के अंदर central deflection पूछना चाहे तो student के पास बहुत सारे तरीके हैं ये बतानी के लिए कि इसका central deflection w L cube over 48 EI होगा ये हो गई pre की बात यानि कि control किसके हाथ में है student के हाथ में वो चाहे तो answer याद कर ले या कोई भी method adopt कर ले लेकिन जब हम means की बात करते हैं दोस्तों तो पूरा control examiner के हाथ में आ जाता है और वो इसी question को पूछ सकता है कि आप slope deflection से इस question को solve करिए now student have no choice but he should understand कि what is slope deflection method क्या steps उसको लगाने होंगे इस question को solve करने के लिए तब ही वो answer ला सकता है wl cube over 48 ai यानि कि आपको means का exam जो है वो examiner के point of view से देना होता है जबकि pre के अंदर आप कैसे भी answer दीजिए बस आपका answer correct होना चाहिए options आपके पास रहते हैं ज्यादातर case में और आपको full marking मिल जाती है यहाँ पे full marks लाना थोड़ा मुश्किल काम होता है steps के marks होते हैं और आपको examiner की सोच ध्यान में रखनी होती है कि किस तरीके से examiner इस question को सोच रहा होगा एक और example बताता हूँ दोस्त आप लोगों ने strength of material में देखा होगा कि एक बार है जो अपने self weight w की वज़े से कित्ता deflect होगी अगर ये कोई pre में पूछता है तो everybody know कि अगर इसकी length l है तो wl over 2ae ये बस आपको answer याद करना होता है pre में हम लोग भी यही कहते हैं कि answer याद कर लो अगर means में examiner पूछता है कि self weight की वज़े से कित्ता deflection होगा तो आपको derivation पता होना चाहिए कि किस तरीके से आप इस चीज़ को derive करेंगे so this becomes a very important part कि आप means के लिए examiner को ध्यान में रखें किस तरीके से derivation हो रहे हैं क्या steps हैं जो आपको examiner को बताने हैं ये आपको clear होना चाहिए तभी आपको marks मिलेंगे और दोस्तो सबसे important बात है कि means के बाद सिरफ एक hurdle बचती है interview और आपको आपकी dream job मिल जाती है यानि कि means में आप जित्ते जादा marks secure करेंगे तो आपके उतने ही जादा chances हो जाएंगे interview में select होने के और final job पाने के क्योंकि interview में बहुत जादा फरक नहीं पड़ता है आज के scenario में आप इछले कुछ सालों से देख लीजिए student means के ही marks से job पा रहे हैं और means में perform करना ही real task है एक student की जब वो pre clear कर चुका है तो reckon इसमें आपकी कैसे help करेगा ये मैं आपको बता दूँ इसके अलावा अगर आपको कोई doubt बच जाए इसके बावजूद तो आप हमारे ये गए whatsapp number पे भी contact कर सकते हैं तो दोस्तो हम लोगों ने course design किया है जिसके अंदर हम आपको total 260 questions देंगे video format में और हर question में steps involved रहेंगे कि किस तरीके से question solve होता है हर subject का मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि किस subject के किते questions आएंगे और वो देख के आप समझ सकते हैं कि तयारी कैसे करनी है और almost पूरा syllabus हम cover कर लेंगे इन questions के माधियम से तो अगर आप ये 260 questions कर लेते हैं तो I am sure आपको बहुत अच्छा vision मिल जाएगा कि means की तयारी कैसे करनी है और आप exam में बहुत अच्छा perform कर सकेंगे और इन सब के लिए दोस्तों आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है घर बैट के unlimited time आप videos देख सकते हैं बहुत important है दोस्तों कि कोई limit नहीं है unlimited आप views कर सकते हैं यानि कि आपको कोई भी चीज कितनी बार भी देखनी हो we give you freedom आप infinite times तक देख सकते हैं validity रहेगी दोस्तों इसकी 2 सालों तक ये videos आपके पास 2 सालों तक रह सकते हैं requirement क्या है आपको एक laptop या PC चाहिएगा I'm sorry to say हमारे videos mobile में नहीं चलते हैं क्योंकि हमारा मानना है कि पढ़ाई mobile में नहीं हो सकती आपको बैट के एक अच्छी बड़ी screen पे तयारी करनी चाहिए आप अपने notes चाहें तो mobile में पढ़ सकते हैं अगर आपको serious तयारी करनी है दोस्तों तो mobile is not a good medium to see यह बात हो गई अब बात करते हैं दोस्तों amount की की रेकॉन किस तरह के discount प्रोवाइड कर रहा है तो पहली चीज में discount का बता दूँ हमारा pre-offer open होगा दोस्तों 8 February से लेके 15 February तक यानि की जो भी student इस period में enroll करेगा 8 February to 15 February उसको हम अच्छा खासा discount देने वाले हैं तो क्या है इसके बारे में देख लीजिए अगर आप रेकॉन के premium student पहले से हैं तो ये fees हो जाएगी दोस्तों मातर 6,000 रुपीज ये रेकॉन के बहुत से premium student हैं जो means में select होते हैं उनके लिए ये fees होगी only 6,000 रुपीज बाकी students ये रेकॉन के students नहीं हैं लेकिन ये course लेना चाहते हैं 8 तारिक से लेके 15 फरवरी तक उनके लिए ये pricing होगी दोस्तों 8,000 रुपीज अब बात करते हैं दोस्तों 15 तारिक के बाद में क्या होगा जो लोग enroll कराते हैं तो अगर रेकॉन के ही premium student इसके बाद में enroll कराते हैं तो उनके लिए fees होगी 8,000 रुपीज और जो normal student हैं उनके लिए fees होगी 10,000 रुपीज तो दोस्तों I advise you कि आप time waste न करें direct अपना seat book करा ले 8 तारिक से 15 तारिक तक discount का फाइदा उठाएं और फिर 15 तारिक से हम आपको video provide कराना शुरू कर देंगे related to these topics दोस्तों this is a golden opportunity I am again and again saying तो दोस्तों time waste मत करिये अपनी seat book करा लीजिये so that की आप videos लेके अपनी तयारी शुरू कर सकते हैं अगें सेंग अगर आपको कोई doubt हो तो नीचे दिये गए WhatsApp नंबर पे हमसे contact कर सकते हैं With that, thank you very much, keep enjoying your civil engineering and have lot of fun in your life